डिजाइन बनाने के लिए फ्रेंड हमने आस्तीन की लंबाई 12 इंच ली है। तो फ्रेंड ये हमारा अस्तर वाला डिजाइन है, तो हमें अस्तर के कपड़े को और ब्लाउज के कपड़े को दोनों को ज्वाइंट करना है। तो ऐसे एक बराबर में दोनों कपड़े को ले और इसके किनारे की साइड में नीचे में एक बराबर में सीधी सिलाई चला ले। अब हम कपड़े को ऐसे सीधा करेंगे और यहाँ से ऐसे फोल्ड करते हुए इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। जिस शेप में हमारा आस्तीन का कटिंग हुआ है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके चारों तरफ सिलाई चला लेंगे। ब्लाउज़ के कपड़े को और अस्तर के कपड़े को बराबर करते हुए हमें ऐसे इसके चारों तरफ में सिलाई चला लेनी है। तो ये देखिए हमने इसके ऊपर सिलाई चला ली है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब छः इंच चौड़ा एक लंबा सा बकरम लेंगे। बकरम की लंबाई साढ़े दस इंच है। इसे ऐसे फोल्ड करेंगे। अब हमें यहाँ से दो इंच की चौड़ाई पे टिक लगाना है और एक बराबर में ऐसे लाइन अप करना है। तो यहाँ से हम ऐसे लाइन अप करेंगे। लाइन अप करने के बाद अब नीचे की साइड से तीन इंच की लंबाई पे टिक लगाना है। अब इसके ऊपर एक और तीन इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे। इसके ऊपर भी हमें टिक लगा लेना है। तो ऐसी फ्रेंड हमने टिक तीन जगह लगाई है। अब हमें ऐसे इसे लाइन अप कर लेना है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम यहाँ से फ्रेंड तीन इंच के बीच में टिक लगाएंगे, यानी कि डेढ़ इंच में। तो ऐसे हमें डेढ़ डेढ़ इंच की लंबाई नापते हुए टिक लगा लेनी है तीन इंच के बीच में। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें बर्फ़ी कटिंग में ऐसे लाइन अप करना है। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। डिजाइन की कटिंग करने के बाद अब हम बकरम को ओपन कर लेंगे। कुछ इस तरीके से हमारे डिजाइन का कटिंग हुआ है। इसे इस्त्री की सहायता से हमें कपड़े पे चिपका देना है। तो ये देखिए हमने इस्त्री की सहायता से इसे अस्तर वाले कपड़े पे चिपकाया है, तो आपको भी अस्तर वाले कपड़े पे चिपकाना है। अब हम किनारे की साइड से ऐसे कपड़े को फोल्ड करके इसके चारों तरफ में सिलाई चला लेंगे।
इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और इस डिज़ाइन को अब हमें आस्तीन के कपड़े में लगाना है। तो आस्तीन के कपड़े को हम ओपन करेंगे और डिज़ाइन को यहाँ पे ऐसे लगाएंगे और इसके बीच में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। ऐसे हम इसके बीच में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ से धागे को कट कर देना है। धागे को कट करने के बाद अब हमें डिज़ाइन के ऊपर यहाँ से सिलाई चलानी है। तो जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चला लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हमने डिज़ाइन के चारों तरफ में सिलाई चला ली है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और डिज़ाइन को एक बराबर में बीच में से सीधी कट कर लेंगे ऐसे। अब हमें यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की cutting करनी है। तो जिस शेप में हमारा डिज़ाइन का cutting हुआ है बिल्कुल उसी शेप में हमें एक्स्ट्रा कपड़े की cutting कर लेनी है, लेकिन हमें cutting सिलाई के बगल में करनी है, सिलाई के ऊपर cutting नहीं करनी है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको सारी डिज़ाइन की cutting कर लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें बकरम को ऐसे फोल्ड कर देना है। बकरम को ऐसे फोल्ड करने के बाद अब हम आस्तीन के कपड़े को उल्टा करके ऐसे बकरम को अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हम कोई भी नोकीला सा चीज़ लेंगे, उसकी सहायता से हम डिज़ाइन को प्रॉपर शेप में सीधा कर लेंगे। डिज़ाइन को सीधा करने के बाद इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए डिज़ाइन को इस्त्री कर लेना है, जिससे आपका डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने डिज़ाइन को सीधा कर लिया है। इसे सीधा करने के बाद अब हम इसे इस्त्री कर लेंगे। अब हमें आस्तीन के कपड़े को सीधा कर लेना है। इस डिज़ाइन को तैयार करने के लिए हमने गोल्डन कलर का लेस लिया है। लेस को हम यहाँ पे ऐसे लगाएंगे और जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे।
अब हम दूसरे साइड वाले डिजाइन को ऐसे ज्वाइंट करके लेस को लगाते हुए इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी डिजाइन के ऊपर लेस लगाते हुए इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। इस तरीके से आप इस डिजाइन को इजीली कंप्लीट कर सकते हैं। अब हमें नीचे की साइड में लेस को लगाना है तो यहाँ पे हम ऐसे लेस को लगाएंगे, एक बराबर में सीधी में लेस लगाना है यहाँ पर। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद आपको डिजाइन में बटन लगा लेना है। तो फ्रेंड, अगर आपको बटन बनाने नहीं आता है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है। Thanks for watching.